बड़े व्यापक तौर पे सरकार का अभियान चल रहा है कि पराली प्रबंधन किया जाए। किसान पराली को ज़्यादातर इस रूप में लेता है कि पराली को नष्ट करके तुरंत हम दूसरी फसल लगा दें, लेकिन वो तरीका सही नहीं है। अगर वैज्ञानिक तरीके की बात की जाए तो पराली को हम खाद के रूप में भी यूज कर सकते हैं। यहाँ तक कि अब पराली से बहुत सारे तरह के वैल्यू एडेड प्रोडक्ट बन रहे हैं और ये प्रोडक्ट हमारे रोज़ की दिनचर्या में काम आ रहे हैं। इसलिए तमाम तरह के ऐसे अब उपयोगी यंत्र का भी विकास हो चुका है और इन यंत्रों के माध्यम से न सिर्फ हम पराली का प्रबंधन कर पाएंगे, बल्कि हम पराली का सही उपयोग करके अपनी आमदनी भी बढ़ा सकेंगे। तो इसी कड़ी में ये देख सकते हैं कि मैसियों कंपनी का एक बेलर एक यंत्र है जो ये पराली के प्रबंधन में सबसे ज़्यादा उपयोगी साबित हो रहा है। ये एक यंत्र है, इसको हे रेक कहते हैं और ये जब चलता है तो खेत में जो पराली है, इसको घुमाइए थोड़ा सा, तो खेत में जो पराली है उसको ये इकट्ठा कर देता है। इकट्ठा कर देगा और इकट्ठा करने के बाद में फिर ये आसानी हो जाएगी। तो ये यंत्र इसको हम जब ट्रैक्टर से कनेक्ट करते हैं तो ये उस इकट्ठा पराली को ये उसे गट्ठर में कंप्रेस करके कंप्रेस करके उसको गट्ठर में बना देगा।
गट्ठर बनाकर हाँ कंप्रेस करता है।
तो इससे आसानी क्या होगी कि अब यूपी में कई कंपनियां स्थापित हो गई हैं, रिलायंस की भी कंपनी लग चुकी है और कई और कंपनियां भी हैं जो हमसे एक उचित रेट पर पराली को खरीद रही हैं। तो ये किसानों को एक बहुत बड़ा फ़ायदा होने जा रहा है। तो हमारे साथ में इस कंपनी के कुछ लोग हैं, हम इनसे बात करेंगे कि किस तरह काम करता है, कितनी किसान को इसमें सब्सिडी मिलेगी।
सर नमस्कार, मेरा नाम अभिषेक श्रीवास्तव है और मैं मैसियो गास्पाल्डो प्राइवेट लिमिटेड पुणे का सर्विस इंजीनियर हूँ। हम जब कंबाइन का कंबाइन काट देता है तो कंबाइन के काटने के बाद हम इस यंत्र को चलाते हैं खेत में। जब ये चलाते हैं तो ये राउंड राउंड घूमता है और एक जगह मटेरियल को कलेक्ट कर देता है। कलेक्ट करने के बाद इसको चलाने के बाद हम इसको उसी के ऊपर चलाते हैं। ये इसका फ्लाईव्हील है, इसके ऊपर जब हम चलाते हैं और ये सीधा चलता जाता है और कंप्रेस करके बहुत ज़्यादा कंप्रेस करता है, 200 केजी का वेट ये पीछे से निकाल देता है। ठीक है, 200 केजी का वेट निकाल देता है।
अच्छा, एक एक गट्ठर दो सौ के जी की। ठीक है।
और उस गट्ठर से हम सीएनजी गैस बना रहे हैं और एथेनॉल बना रहे हैं। चारे में भी काम आ रहा है, भट्टे में भी काम आ रहा है, फैक्ट्रियों में भी काम आता है, रॉ मटेरियल बॉयलर को चलाने के लिए, मतलब पावर प्लांट में काम आता है। मतलब मेरे कह, कहने का उद्देश्य ये है कि किसानों को जलाने से कोई लाभ नहीं मिलेगा सिवाय नुकसान के।
इससे इसका ये फ़ायदा है और ये अच्छे अच्छे दामों में भी बिक रहा है।
फायदा है, बिक रहा है।
हाँ।
अच्छा, दूसरी चीज़ ये बताइए कि इसमें किसानों को एक फ़ायदा तो ये बता दिया कि पराली का प्रबंधन होगा, लेकिन दूसरा सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है, क्योंकि इसमें हर किसान ये देखता है कि कृषि यंत्र पे उसे सब्सिडी मिलती है, तो इस पे क्या सब्सिडी है?
इस पे करंट टाइम सब्सिडी हमारी है फिफ्टी परसेंट।
हम्म
अगर आप ये पीओ के थ्रू लेते हैं तो एट्टी परसेंट की सब्सिडी है और इंडिविजुअल पे फिफ्टी परसेंट की सब्सिडी है, जब चाहे तब आप इसको ले सकते हैं।
हम्म तो मतलब अगर इसकी कॉस्ट, जैसे बेलर की कॉस्ट तीस लाख रुपए रखी गई है, अगर किसान इंडिविजुअल लेता है तो ये पंद्रह लाख में उसे पड़ेगा। एफपीओ के थ्रू लेता है, क्योंकि एफपीओ के थ्रू एक योजना चलती है कृषि machinery बैंक, उस योजना के तहत अस्सी परसेंट की सब्सिडी है। तो किसानों के लिए बहुत लाभकारी यंत्र है और अगर किसान लेता है और इसका अपने लिए और पूरे क्षेत्र के लिए भी अगर इसको इस्तेमाल करता है तो इससे दोनों तरह का फ़ायदा होगा।
उपयोग करता है।
एक तो उसे इससे जो चलाने से एक जो किराया मिलेगा वो, और दूसरी चीज़ है कि किसानों की पराली की समस्या पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी। तो ये है किसान के लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदा।
ये जो है अपना बेलर है, ये तीस लाख का है और हमारे पास इससे कम दाम का भी है।
हाँ हाँ अच्छा,
ये 200 केजी का वेट निकालता है और जो अपने पास स्क्वायर बेलर है वो आप फोटो देख रहे होंगे सर, पीटागोरा जो लिखा हुआ है वो 30 से 35 केजी तक का गट्टे स्क्वायर में वो बनाता है।
हम्म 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 छोटा है।
वो छोटा है और ये बड़ा है।
वो कितने का है?
वो चौदह लाख का है वो, और ये तीस लाख का है।
वो चौदह लाख का है। तो चौदह लाख से कम का भी है आपके पास?
नहीं, चौदह लाख से कम नहीं है, चौदह लाख का है, राउंड बेलर बीस लाख का है और इसके ऊपर तीस लाख का बेलर हमारे पास है।
हम्म अच्छा, मतलब तीन कैटेगरी में है।
हाँ, जो स्क्वायर बेलर हमारा देख रहे हैं फोटो में, इसको चलाने के लिए पैंतालीस हार्स पावर का ट्रैक्टर चाहिए, इसको चलाने के लिए सत्तर हार्स पावर का ट्रैक्टर चाहिए।
हम्म
तो अमूमन हमारे एरिया में पैंतालीस पचास हार्स पावर के ट्रैक्टर मौजूद हैं, तो इसके माध्यम से आप स्क्वायर बेलर खरीदेंगे तो आप आराम से उसको चला लेंगे।
अच्छा, इसके लिए थोड़ा सा बड़ा ट्रैक्टर पावरफुल।
इसके लिए हमें सत्तर हार्स पावर का ट्रैक्टर चाहिए होगा।
तो तो ये है इनका, ये है मतलब अगर
हाँ, ट्रैक्टर का प्राइस पूरा एक करोड़ का टोकन कट रहा है।
एक करोड़ का टोकन कट रहा है सर, इसमें चार ट्रैक्टर
इसके लिए ट्रैक्टर थोड़ा पावरफुल होना चाहिए। ये ज़्यादातर उन इलाकों के लिए है, जैसे पंजाब पंजाब के इलाकों में देखा जाए तो इस तरह के पावरफुल ट्रैक्टर मिलते हैं, और यूपी में थोड़ा सा कम इस तरह के पावरफुल ट्रैक्टर है, लेकिन सामान्य ट्रैक्टर पे जो छोटा वाला जो चौदह लाख की यूनिट है वो काम करेगी और बेहतर काम करेगी।
अभी हमारे यहाँ चंदौली इलाहाबाद में है सर।
एक करोड़ का इसका टर्नओवर है लगभग, अगर इसको हम चलाते हैं तो एक करोड़ रुपया ये हमें कमा के दे सकता है। तो किसानों के लिए बहुत फ़ायदे का ये यंत्र है। और पराली के लिए, जो पराली कहते हैं कि किसान पराली से परेशान होते हैं, पराली जला देते हैं, वातावरण भी हमारा इससे नुकसान होता है, तो वो बचाव होगा और किसानों के लिए ये पैसा कमा के देगा।
दूषित होता है।
dharmendrasingh, Kisan Tak, वाराणसी।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।